आज हम बात करेंगे फोटो सेंथेसिस के बारे में, फोटो सेंथेसिस एक प्रोसेस है जिसमें बताया जाएगा कि प्लांट अपना फूड कैसे बनाती है, और वो कैसे हमें ऑक्सिजन देते हैं, तो हम स्टार्ट करते हैं फोटो सेंथेसिस प्रोटो संद्र से कैसे त्यार करते हैं आपको पता है कि प्लांट अपना फूड कैसे त्यार करते हैं आउ सीखें कि प्लांट अपना फूड कैसे त्यार करते हैं सबसे पहले सन लाइट की दरूरत होती है जिस प्रोसेस से वो त्यार करते हैं उसको फोटो संद्र सेसिस बोलते हैं और फोटो संद्र सेसिस को हम जब तोड के लिखते हैं तो उसका मतलब निकल के आता है फोटो प्लस संद्र सेसिस फोटो का मतलब होता है लाइट और संद्र सेसिस का मतलब होता है इकठे रहना तो photo का मतलब light और synthesis का मतलब होता है एकठे रहना तो यह हम इससे अब सीखेंगे कि कैसे sunlight के साथ हम plant अपना food त्यार करते हैं प्लांट को जूरत होती है सबसे पहले सनलाइट की इसके जूरत होती है सबसे पहले सनलाइट की दरूरत होती है सबसे पहले सनलाइट की दरूरत होती है कारम डग से डेयर से लेते हैं और साथ में पानी लेते हैं वो सॉइल से तो plant को बनने एक food बनाने के लिए आप देख सकते हैं कि उसको अपना food ट्यार करने के लिए तीन चीजों की जरूरत होती है sunlight, carbon dioxide air से और plant से soil से water तो तीन चीजों की जरूरत होती है प्लांट को एक तो sunlight की जरूरत होती है एक carbon dioxide की air से जरूरत होती है और वो water जो है soil मतलब धर्ती से लेते हैं तो वो अपना food ट्यार करने में एक अपना photosynthesis का process implement करते हैं अब हम उसके बारे में आगे जानेंगे So we go further Leafs के अंदर एक छोटे छोटे पोल्स होते हैं जिनको हम आप देख सकते हैं यह छोटे छोटे जिनका उस्तों मेटा बोलते हैं आप यह देख सकते हैं यह छोटे छोटे होल्स हैं यह छोटे छोटे होल्स होते हैं Leafs की ऊपर की तहय के नीचे जिसमें यह छोट छोटे पोर्स मतलब छेदर होते हैं छेद जिसे बोलते हैं तो यहीं से यह Carbon dioxide air से लेते हैं और photosynthesis के process को complete करते हैं इसको स्टोमेटा बोलते हैं अब यह आप देख सकते हैं कि कार्वन डाइकसेड इंचिदर से अंदर जा रही है यह लाल-लाल कार्वन डाइकसेड के मोलिकूल्स है जो अंदर जा रहे हैं आप देख सकते हैं राम से बहुत बड़ी है प्लांट सेल्स में एक छोटी से स्ट्रक्चर्स होते हैं जिसको क्लोरोप्लास बोलते हैं उनको क्या बोलते हैं क्लोरोप्लास्ट ये क्लोरोप्लास्ट छोट छोटी स्ट्रक्चर होते हैं स्ट्रक्चर होते हैं जो प्लाइंट की लीव स्सक्रोड के अंदर होते हैं इनका हम कलो फिल होता है है क्या होता है यह एक तरह का जैसे रोटी ब offers बनाते हैं तो आटा होता है उनको पहुत बनाने के लिए क्लोरो फिल अंदर से मिलता डाес कि Оreibt हुआ अ आप carbon dioxide और water आपस में मिलते हैं और sunlight से एक photosynthesis का मिला के ये त्यार करते हैं और chlorophyll के साथ ये बनाते हैं glucose गुलुकोस अब आप देखेंगे कि उसको कार्वन डाइकसाइड मिली कहां से मिली कार्वन डाइकसाइड उसको मिली कहां से कार्वन डाइकसाइड उसको मिली और उसको वाटर मिला कहां से सोयल से उसको सनलाइट मिली अलग से और साथ में उसको क्लोरोफिल मिला जो अंदर प्रॉमेटिकल की तरह पड़ा हुआ था और उसने बना दिया एक प्रोडक्ट जिसे हम बोलते हैं क्या गुलुकोज ये गुलुकोज त्यार हो गया ये बन के त्यार हुआ है गुलुकोज इसके अलावा एक प्रोडक्ट और मिलता है और वो होता है और ये ऑक्सिजन पैदा यह सब समझ में आगया होगा और यह जो अक्सीजन है यह बहर निकल जाती है कहां से इनी छिद्रों से बहर निकल जाती है जो गुलकोज है वो प्लांट को आगे बढ़ने के लिए शक्ती देते हैं और जो जितना उनको चाहिए होता है वो रख लेते हैं और बाकी अपने अंदर स्टार्च की फॉम में स्टोर कर लेते हैं यह स्टार्च है सारा यह स्टार्च की फॉम में बाद में यूज़ करने के लिए स्टोर कर लेते हैं एक्स्टा गुलकोज को तो इस इस वे फूद इस प्रिपेरड बाए प्लांट बाए तो इसको आप ध्यान समय लिज़े एक बर पास करके दुबारा देखिए इस प्रिपेर प्रॉस बइस प्रिप्र बाए जापड बाए और इस प्रिपाद एक लाप बाद में डार ले ड़त ऑम्रेंग चरभा इस लापड़ को